हेलो एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल त्योरी आफ लौपर और मैं एड्विकेट गुरह आप सभी का स्वागत करता हूं तो गाइस जैसे हमने पिछले वीडियो में देखे थे कोंस्टिटूशन के पचास इंपोर्टेट एमसे की हो आज हम 51 से लेकर 100 कोशन इसमें कवर करने वाले हैं जो आपके जेल लोग यहां 36 गड़िया और भी किसी कॉंपटिशन एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो गाइस चली बिना किसी देरी के स्टार्ट कर यानि अल्प संख्यकों के हितों की सुरक्षा पर किस अनुच्छेद में विचार किया गया है तो याद रखेगा इसका ऑप्शन हो जाएगा आर्टिकल 29 ऑप्शन नमबर 3 फिर अगर नेक्स करें पथकर यानि टोल्स जैसे आप जाते हैं तो देखते टोल टेक्स लगता वो किस को उस उस टोल टेक्स के रिगार्डिंग जो प्राविजन है वो किस लिस्ट में आते हैं तो याद रखेगा यह आते हैं राज्यसुची के अंदर किसके अंदर राज्यसुची स्टेट लिस्ट 53 की तरफ चलते हैं कौन से अनुच्छेद के अंतरगत विधायन की अ तरब तो कितने सदस्य है भारत के रास्पती द्वारा राज्य सभा में नाम निर्देशित किये जाते हैं हाँ मैंनी मेंबर्स ऑफ राज्य सभा आर नॉमिटेड वाइदा प्रेजडेंट ऑफ इंडिया तो याद रखिएगा 12 मेंबर यानि option number 3 हो जाएगा और ही से आप लोगों के लिए कोशन है आपको कमेंट बॉक्स मेंट करके बताना है कि ये जो 12 मेंबर नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट कहाँ पर राज्य सभा में ये नॉमिनेशन का प्रोसेस किस कंट्री से अडॉट किया है और साथी साथ दूसरा कोशन आपको भी बताना है जो DPSP है पार्ट फोर में जो DPSP दिये गए है वो किस कंट्री से लिए गए है तो ये आपको कमेंट बॉक्स में लिए करके बताना है चलते नेक्स कोशन 55 की तरफ कौन से अनुच्छेत के अंतरकत राज्यो द्वारा उधार लेने का प्रावधान है अंडर विच आर्टिकल बॉराइंग बाई स्टेट इस प्रोवाइड़ तो याद रखेगा आर्टिकल 293 ऑप्शन नमबर टू इसका अंसर हो जाएगा फिर एकर नेक्स बात करें अनुच्छेत 51A के अनुच्छेत 51A 51A में खंड टै को कब सम्मिलित किया गया याद रखेगा आर्टिकल 51A वाज इंसर्टेट वाए तो याद रखेगा आप्शन नमबर ट्री 86 ऑप्शन नमबर टू इससे क्या क्या हुआ था 21A राइट टू एजुकेशन चोड़ा गया आर्टिकल 45 याद रखेगा उसमें अमेंड किया गया और तीसरा 51 के ये इंकॉर्परेट किया गया था तो इन चीज़ों को याद रखेगा तो कल भी एक चीज़ बतायती वीडियो में अमेंडमेंड हुआ था 2002 में 2002 में अमेंड हुआ और ये अप्लाई का अपसे हुआ था 2010 में आठ साल बात फिर अगर नेक्स 57 की बात करते हैं संपत्ति काथिकार की सनुचेत के अंतरकत आता है तो याद रखेगा अब ये ऑप्शन नमबर 4 आर्टिकल 300A में आता है पहले कहा पर था फंडमेंटल या फंडमेंटल राइट से अगर फिर बात करता है 58 अनुचेत 43A संविधान में निमलिकित में से किसके द्वारा संविलित किया गया है तो याद रखेगा जो 43A है DPSP में 42nd constitutional amendment से ये incorporate किया गया था और 42nd constitutional amendment को क्या बोला जाता है मिनी constitution के नाम से भी जानना जाता है अब च तो याद रखेगा फाइनेशल अमर्जेंसी 59 फाइने कोशन नमर 59 आर्टिकल 360 फाइनेशल अमर्जेंसी इंडिया में आस तक कभी भी नहीं लगी है फिर अगर 60 की बात करें कौन सा अनुच्छेत नागरिकों के लिए यूनिफॉर्म सीविल कोट एक सवान सीविल सहीता की सेंटर को गाइडलाइन दिया डारेक्शन दिया कि क्या किया जाए उनिफॉर्म सीविल कोट बनाया जाए तो याद रखेगा सरला मुद्गल वर्सेश उनिफॉर्म सीविल कोट से भी जूड़ जाता और साती सात यह हमारा बाइगेमी से भी जूड़ता है आईपी सी में जो अभी आईपी सी है उसमें 494 बाइगेमी है तो बाइगेमी से जुड़ जाता है यहां पर आर्टिकल कोशन नमबर 61 की बात करें तो जो 61 अमरा बात करता है भारते सम्मेदान के अंतरे प्रशासनिक अधीकरण उपलब्द है यानि administrative tribunal का है तो याद रखेगा अनुछे 323A में option number A इसका answer हो जाएगा फिर अगर बात करें next 62 की कौन से नुच्छेत के अंतरे भारा राज जोगा संग होगा अन्डर विच आर्टिकल इंडिया शेल्प या union of status provided तो याद इगा article 1 में बताए गया है ची कहा है इस तो आप चलते है next हमारे question number 63 की तरफ भारतिये सम् कमेटी के हैड कौन थे तो देखे सभी को पता डॉक्टर बीमराव अंबेटगर क्या थे ड्राफ्टिंग कमेटी के हैड थे अच्छा टोटल कितनी समिट बुलाएगे थी टोटल कितनी मेटिंग्स हुई थी जब constitution बनादा था टोटल कितनी मेटिंग्स हुई थी first कब हुई यह डेट और जो फाइनल मेटिंग हुई फाइनल मेटिंग यह डेट तो यह तीन डेट आपको कमेट बॉक्स में लिखने है याद रखेगा और इसी के साथ साथ टोटल नम्बर अफ मेटिंग कितना था यह भी आपको बताना है फिर चलते से 64 की तरफ कि समिधान सभी को पता 42nd constitutional amendment से 65 बात करता है किस ने कहा कि भारतिय सम्विदान क्वासी फेडरल है अर्द संगात मक्यत किस ने बोला तो आईवर जेनिंग सर आईवर जेनिंग्स ने बोला था सॉरी केसी वियर प्रोफेसर केसी वियर ने बोला था याद रखेगा option number first is cancer हो जाएगा फिर बात करते हैं 66 question number 66 बोलता है भारत में संप्रभू कौन है वो is sovereign in India तो याद रखेगा वीदा people of India वीदा people of India option number four is cancer हो जाएगा चलते हैं section से हमारा question 67 निम्लिखित में से किस एक अनुच्षेद में विशेश प्रावधान बनाने इतुराज्य को अनुमती नहीं देता यानि article 15 में किस ग्राउंड पर आप special law नहीं बना सकते हैं तो याद रखेगा economically backward class आर्थिक द्रस्टी से पिछड़ा वरगा क्योंकि यह जो question है पुराने paper में आया हुआ इसलिए इसके अंदर आर्थिक द्रस्टी से पिछड़ा बताया गया लेकिन अब भी अगर बात करें हमारा EWS जी हाँ याद रखेगा EWS 103 constitutional amendment economically weaker section आखरी आर्थिक रूप से कमजोर बर गो तो उनके लिए क्या कर सकता है special लोग बनाया जा सकता है 103 संविदान से दो चीज़े एड हुई 15 का clause 6 और article 16 का clause 6 तो इस चीज़ को भी आपको याद रखना है 68 की तरफ चलते है एस परस्ता समाप्त कर दी गई है और इसका संचालन भारतिय संविदान की संश्विद के अंतरकत है तो याद रखेगा article 17 untouchability कहां पर है article 17 में फिर आते next 69 की तरफ 69 बात करता है अनुचेद 19 clause 1a में भाशन अभिविक्ति की सोतंतरता की गारंटी प्रतान करता है यह जो article 19 clause 1a यह जो fundamental right किसे दिया गया है क्या यह इंडिया और foreigner दोनों को दिया है या only citizen of Indians को द अब मैं कोशन बताने जा रहूं हर बार पेपर में रिपीट होता याद रखेगा पांच पांच मौलिक अधिकार ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ नागरिकों को दिये गए हैं कल भी बताया था कल की वीडियो कर आपने देखे होगी जिल लोगों नहीं देखिया वो देख ल अब आ जाते हैं सत्तरवे कोशन पर भाषण हैं अभीवक्ति की सोतंतरता में निमलिखित शामिल हैं फ्रीडम और स्पीच एंड एक्स्प्रेशन इंक्लूड तो याद रखेगा आटिकल नाइंटीन क्लॉज वन सी थर्ड ऑप्शन इसका हो जाएगा और इसी के साथ इन्डियन कॉंट्टिशन इंडियन कॉंट्टिटिशन इसी के साथ उसी के साथ 43 यह तीन प्रॉविजन है आर्टिकल 19 clean 1C में क्या किया गया था कॉपरेटिव सोसाइटी वड़ाइड किया गया था 43A, Article 43B Sorry, Article 43B में भी अमेंड किया गया था 97 Constitutional Amendment और इसी के साथ Part 9B जे सब इसी अमेंडमेंड से 97 Constitutional Amendment से कॉपरेटिव सोसाइटी के रिगार्डिंग add-on किये गए थे अब अगर हम नेक्स्ट कोशन की बात करें तो 72 भारते सम्विदान की किस अमेंडमेंड में दोरे दंड के विरुदिसन रक्षण के सिधान को माननेता दी गए दो डबल जीओ पार्डी सभी को पताए जो डबल जीओ पार्डी का Concept का है Article 20 Clause 2 में 20 Clause 3 में क्या है Self-Incrimination, Protection Against Self-Incrimination, TIC और Clause 1 में क्या है Exposed Facto Law, चीक है न, Exposed Facto Law, फिर कर बात करें 73 की भारते सम्विदान की नुच्छे दिकिस में जीनिक अधिकार में सम्भी लीते हैं Right to Life Include All of the Above Right to Live with Human Dignity Right to Livelihood, Right to Remain Alive यह सारे के सारे Right का है Article 73 में, Article 21 में दिये गए हैं फिर सक्षन, हमारा Question No. 74 की बात करता है भारते सम्विदान की नुच्छे दिकिस में उपलब्द दैहिक सोतंतरता की अधिकार में शामिल है Right to Personal Liberty under Article 21 of Constitution Includes तो याद रखिएगा इसके अंदर भी Option C हो जाएगा Both the above A और B दोनों ही इसके अंदर Includes हो, Third Option हो जाएगा 75 की बात करते हैं यह बोलता है, भारते सम्विदान की नुच्छे दिकित में गिरफ्तारी के कारण जानने का दिकार प्रादानित किया गया है तो याद रखिएगा Article 22 clause 1 या नि, Third Option हो जाएगा यही से आप लोगों के लिए कोशन है CRPC में Ground to know of arresting Arresting के ground बताना यह किस section में दिया गया CRPC की, यह आपको comment box में लिकर के बताना है फिर अगर next बात करें 76 76 बात करता है कितने समय में एक विक्ती कितने समय में गिरफ्तार विक्ती को magistrate के सामने पेर किया जाना है तो याद रखिएगे को 24R और आपको साथी comment box में लिकर कर बताना है CRPC में कहां दिया गया है कि 24R में arrest किया तो आपको magistrate के सामने ले करके जाना है 77 की बात करें भारत में कौन इवारक निरोद अदिनियम कानून पारित कर सकता है तो याद रखिए का स्टेट और सेंटर स्टेट लेजिसलेचर और पार्लेमेंट दोन ही क्या कर सकते हैं Preventive Detention Act के regarding law pass कर सकते हैं अगर 78 की बात करें भारते समिधान के किस अनुच्षेद में शोषण के विरुद्ध दिकार प्राफधानिद है तो option number one protection against the exploitation तो याद देखिए का 23-24 option one हो जाएगा 79 की बात करें भारते समिधान के किस अनुच्षेद में धर्म को मानने प्रचार करने की स्वतंतरता प्रदान की गई तो right to propagation to religion और profess किस में है तो article 25 इसका clause option one हो जाएगा 80 की बात करें समिधान के नुच्षेद में अलप संख्यों को अपनी रूच्षी की शिक्षा शिक्षा संस्था स्थापना और प्रिशासन करने का दिखा रहे तो याद रखेगा 80 का हो जाएगा option number three जो ये establish और run establish और administration का जो right है minorities का कहाँ पर है article 13 clause one में फिर गार 81 question की तरफ बढ़ते हैं 81 बात करता है भारतिय समिधान के निमली की तनुच्छों में से किसमें नागरिकों को अपनी भाषा लिपी और संस्कृती बनाए रखने का दिखार है यानि कौन सा article language script और culture preserve करने का रएट देता तो याद रखेगा article 29 clause one तो इसका 81 हो जाएगा 82 की अगर हम बात करें मौलिक अधिकारों के हनन पर प्रभावित व्यक्ति रिट याचि का आदेश कर सकता है यानि जब आपके मौलिक अधिकारों का अतिकर्मन किया जाता है तो इस केस में रिट कौन इशू कर सकता है तो याद रखेगा आपके इसके सामने रिट दे सकते हैं या सुप्रीम कोड की रिट के रिट के रिगाडिंग पावर जादा है नेक्स 83 बात करते हैं अवैद कारावास के लिए कौन से रिट जारी की जाती है विच रिट इस इशूड फोर अनलोफुल इंप्रिजरमेंट तो याद रखेगा हैबियस कॉर्पस बंदी प्रतक्षी करण रिट CRPC का कौन सा सेक्षन CRPC का कौन सा सेक्षन Alternative remedy of हैबियस कॉर्पस बताता है वैकल्पी कुप्चार बंदी प्रतक्षी करण का CRPC का कौन सा सेक्षन बताता है या आपको comment box में लिक करके बताना है चीक चलिए next आ जाते है 84 की तरफ 84 बात करता है निम्लिकित में से कौन से रिट लोग निया की विरुथ जारी की जा सकते है which of the following rates can be issued against public undertaking तो याद रखेगा mad bus option number 3 परमादेश फिर बात करें 85 की राज्जे के निती नहीं दे शकता है तो कौन से भाग में दिये गए है DPSP जो है वो किस पार्ट में तो सभी को पता पार्ट 4 में है फिर बात करें 86 की निम्लिकित में से कौन सा राज्जे का निती नहीं दे शकता है तो नहीं है which of the following is not a directive state of principal policy तो याद रखेगा इसमें जो प्राइवेट उद्योगों को साहता है असिस्टेंट टू प्राइवेट इंडस्ट्रीज यह हमारा DPSP नहीं है फिर अगर बात करें 87 की भारते सम्मिदान के किस सनुच्षेद में राज्जे जन स्वास्त की रक्षा के लिए मादग पेओ तथा हनिकार कोश्दियों के भोग का प्रतिशेद करेगा अंडर विच आर्टिकल अफ इंडियन कॉंस्टिटुशन स्टेट कैन प्राइवेट दा कंजम्शन आफ लीकर एंड हामफुल ड्रक्स तो प्रोटेक पब्लिक हेल्ट एड आफ दी सुप्रीम कोड तो याद रिखे का यस ऑप्शन होनो जाएगा बिल्गुल सही बात है सुप्रीम कोड की एड में काम करेंगे ए सुप्रीम को को साहता देंगे कौन से आर्टिकल में बात की गई है या आपको comment box में लिक करके बताना है 89 की तरफ चलते हैं हमारा question number 89 कहता है कौन सबाग राज्य भाषय से संबंदी है language language से कौन से schedule जूड़ती है schedule 8 जूड़ जाती है language जो है हमारा कौन से chapter में 17 में emergency कौन से हमारे provision में है emergency तो याद रहे emergency 18 में है और language 17 में फिर अकर बात करें 90 की 90 क्या बहुत बात करता है 90 में list दिये कि इसका match कीजेगा तो इसमें मैं बता देता हूँ match करके आप option ठिक कर लेजिए का हमदर्द दवाखाना case यह हमदर्द दवाखाना case यह हमारा जुड़ जाता है article 19 से सरला मुदगल वाद अभी आपको बतायाता ने uniform civil court के ओपर landmark के सरला मुदगल तो article 44 से PV नरसीमा राओ यह हमारा parliamentary privileges से जुड़ जाता है और जो केदारनात का वाद है केदारनात article 20 से जुड़ जाता है फिर अगर बात करें 91 की तारकुंडे समीती संबनीता है यह जो तारकुंडे समीती है याद रखी है और बलवंत राय कमेड़ी ये दोनों किसे हैं ये दोनों पंचायद से हैं और तारकुंडे ये हमारा जूड़ जाता है इलेक्शन प्रोसेस से निर्वाचन प्रक्रिया से 92 की बात करें समवर्ती सूची में कौन सा विशे सम्मिलित है विश सब्जेक्ट इस इंक्लूड इन दा कॉन करेंट लिस्ट तो याद रखेगा ऑप्शन नम्बर टू ट्रस्ट एंड ट्रस्टीज ये किसमात है कॉन करेंट लिस्ट मात यानि स्टेट और सेंटर दोनों लोग बना सकता है 93 एक विश्टी जो राज्यविदान मंदल का सदस्य नहीं है राज्यपाल मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकेगा येस बिल्कुल कर सकता है याद रखेगा अब आजाते हैं मख्य मंतरी ही नुक्त किया आजाते है नेक्स 94 पर भारत के सम्विधान का उनुचे 392 कठनाईयों को दूर करने की शक्ती संबंदीत है किसे राष्ट पती से याद रखेगा दो राज्य के लिए एक उच्छ नयले के नाइदीश को शपत दिलाता है यह याद रखेगा यह आपको बताना कौन से आर्टिकल में है कि दो स्टेट के लिए एक ही ही कोट हो सकता है जैसे आप देखेंगे तो जो कलकत्ता ही कोट इसका बहुत सारे कोट को पर जो बहुत सारे स्टेट के उपर जो रिडिक्शन है इसी तरह से अगर हम बात करें यूनन टेरेट्री और हाई कोट यानि यूनन टेरेट्री और प्लस हाई कोट के लिए एक ही ही कोट हो सकता है तो आपको यह आर्टिकल बताने है कहां पर दिये गए है कि दो स्टेट के लिए हाई कोट हो सकता है और स्टेट प्लस यूनिन टेरिटरी के लिए भी हाई कोट हो सकता है तो अगर हम सक्षन दुबार से बात करें 95 की दो राज्यों के लिए एक उच्छ नियले के नहीं अदीश को शपत कौन दिलाता है तो याद रगेगा ऑप्शन नमबर 4 राज्य पाल द पर आप धर्म के उपर रोख नहीं लगा सकते हैं 97 की बात करें उच्छ नहयले के अपर निया दीश का कारेकाल तो याद रुकिए करक्षी यूनियन यानि जो अग्रिकल्चर इंकम होती है इसके अलावा जितनी इनके इनके रिगार्डिंग लॉकान बना सकता है टेक्स कोन लगाता है तो याद रखेगा यूनियन लिस्ट में आता है यूनियन हमारा इस पर लॉव बना सकती है 99 की बात करें नमलुकित में से कौन सा है नुच्छेट से संका या करता वे है कि वह बाया करमोड और आंतरिक शांत्री से प्रितिक राज्य की संरक्षा करें तो याद रखेगा आर्टिकल 355 ऑप्शन नमर फोर हो जाएगा सिदा सीदा और लास्ट कोशन आता है सम्विधान सबका अस्थाई अध्यक्ष कौन है तो याद रखेगा ऐस्थाई ते सच्चिता नंसीना और जो प्रमाणेंड थे वो थे डॉक्टर राजंदर पर साथ। सबसे ज़्यादा about time period तीन बार लगातार हमारे देश के रास्थपति रहे देश के पहले रास्थपति थे और जो हमारा जेलो के एक्जाम में और 36 गड़ के एक्जाम में बहुत सारे कोशन कवर होने वाले हैं तो बने रहिएगा तेयोरी ओफ लॉग के साथ सच चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा शेर कीजेगा ताकि आपको इन्फरमेटिक वीडियो मिलती रहें थैंक यू गाइब कीजेगा